गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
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 गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
है अनेक में एक कहो ना।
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 जैसे आभूषण में सोना।
जैसे आभूषण में सोना।
जैसे आभूषण में सोना।
जैसे आभूषण में सोना।
गुरु ज्ञान का दीप जलाकर जग राम सिया मैं देखो।
गुरु ज्ञान का दीप जलाकर जग राम सिया मैं देखो।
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 गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
वही सृष्टि है वही है सृष्टा।
वही सृष्टि है वही है सृष्टा।
वही सृष्टि है वही है सृष्टा।
वही दृष्टि है वही है दृष्टा,
वही दृष्टि है वही है दृष्टा,
वही दृष्टि है वही है दृष्टा।
प्रभु प्रेम में अश्रु बहाकर जग राम सिया मैं देखो।
प्रभु प्रेम में अश्रु बहाकर जग राम सिया मैं देखो।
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 गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
जग में अमित रूप प्रगटाए,
जग में अमित रूप प्रगटाए,
जग में अमित रूप प्रगटाए,
जग में अमित रूप प्रगटाए।
वही है छुप कर सामने आए,
वही है छुप कर सामने आए।
हाँ, जग में अमित रूप प्रगटाए,
जग में अमित रूप प्रगटाए।
वही है छुप कर सामने आए,
वही है छुप कर सामने आए।
तुलसी की वाणी गाकर जग राम सिया मैं देखो।
तुलसी की वाणी गाकर जग राम सिया मैं देखो।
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 गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सिया मैं देखो।
जय जय श्री राम। गुण दोष से दृष्टि हटाकर जग राम सियामय है, अनेक में एक कहो ना। लक्ष्मी माता भगवान से बोली, हे प्रभु आपको गुस्सा नहीं आता दुनिया पे? क्यों? हे प्रभु, साधारण आदमी की भी पत्नी को कोई अपना बोले तो महाराज उसका खून खोल जाता है। साधारण आदमी हो ना, उसकी पत्नी को कोई कहे ये मेरी है तो महाराज एकदम आग बबूला हो जाएगा, मरने मारने को तैयार हो जाएगा।
और प्रभु आप लक्ष्मीपति त्रिलोकी के नाथ, और आपकी पत्नी को कोई अपना अपना कहे तो गुस्सा नहीं आता आपको? सारी दुनिया कहती रहती है मैं लक्ष्मीपति, मैं लक्ष्मीपति, लक्ष्मी मेरी, लक्ष्मी मेरी, लक्ष्मी मेरी, सब लक्ष्मी के पति बनते हैं और आपको कभी गुस्सा ही नहीं आता। भगवान ने कहा लक्ष्मी तू मेरी है, मेरी थी, मेरी रहेगी, मेरे अलावा तेरे को मेरा कोई बोल ही नहीं सकता। कैसी बात कर रहे हो प्रभु? सारी दुनिया कहती कहती है ना मैं लक्ष्मीपति हूं, मैं लक्ष्मीपति हूं, मैं लक्ष्मीवान हूं, मैं पैसे वाला हूं, बोलता है। भगवान बोले लक्ष्मी मैं तुमसे कह रहा हूं मेरे अलावा तुम्हें कोई नहीं चाह सकता, तुम मेरी थी, मेरी हो, मेरी रहोगी, तुम्हें कोई अपना नहीं बोल सकता। लक्ष्मी ने कहा ठीक है तो चलो दिखाते हैं। लक्ष्मी महाराज कहती है चलो मैं आपको दिखाती हूं। लक्ष्मी और नारायण महाराज चल दिए। कुछ लोग मुर्दे को लेकर के जा रहे थे। माता लक्ष्मी बोली देखो प्रभु इससे ज्यादा और दुख क्या होगा महाराज, देखो मुर्दे को लेकर के जा रहे हैं, इससे ज्यादा और महाराज आदमी दुख दुखी क्या होगा। अब यहां देखना आप क्या तमाशा होता है, क्या क्या होता है। लक्ष्मी ने ऊपर से सोने के सिक्के बरसाने शुरू कर दिए। अब जो बेटे महाराज लेकर के बाप को जा रहे थे ना, उन बेटों ने क्या किया, जो बेटे बाप को लेकर के जा रहे थे, बाप की चिता को तो, अर्थी को तो फेंका, ये तो मर गया सो मर गया, खर्चा और करा गया, ये तो खर्चा तो करना पड़ेगा। जो बरसा बरस रही है उन सिक्कों को पहले उठाओ महाराज। और महाराज उस उस अर्थी को फेंक करके और सारे के सारे महाराज सिक्के बीनने लग गए। वो कहे मेरी, वो कहे मेरी, ये कहे मेरी, ये वाला मेरा है, ये वाला मेरा है, ये वाला मेरा है। सब आपस में महाराज मेरा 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 करने लगे। जब सब आपस में मेरा मेरा करने लगे तो महाराज सब जब मेरा मेरा करने लगे, लक्ष्मी ने कहा देखो प्रभु देखो, आप कह रहे थे ना कि मेरे अलावा और कोई मेरा नहीं बोलता, ये सारे के सारे देखो कैसे मेरा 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 कर रहे हैं, लक्ष्मी मेरी, लक्ष्मी मेरी। भगवान ने कहा लक्ष्मी मैं अब भी तुम्हें कह रहा हूं, मेरे अलावा और तुम्हें कोई मेरा नहीं बोल सकता। लो आंखों के सामने दिखा रही हूं फिर भी आप ऐसा बोल रहे हो।
कहा लक्ष्मी मैं अब भी कह रहा हूं, मेरे अलावा तुम्हें और कोई मेरा नहीं बोल सकता। अरे प्रभु सब तो कह रहे हैं मेरा मेरा। बोले सब नहीं कह रहे हैं, जरा गौर से देखो लक्ष्मी, एक अर्थी के ऊपर भी बंधा पड़ा है, उसके पास भी सिक्के पड़े हुए हैं, उसके मुंह के पास भी सिक्के पड़े हैं, हाथ के पास भी सिक्के पड़े हैं, पर वो अर्थी में लेटा हुआ न तो ये कह रहा है मेरा, और न वो ले रहा है कह रहा है मेरा, न इकट्ठा कर रहा है। इसका मतलब भगवान बोले लक्ष्मी जब तक मैं जीव के हृदय में बैठा हूं तभी तक ये तेरे को मेरा मेरा बोलता है, मैं हूं तभी तक मेरा है, और मेरे निकलने के बाद में आहा, क्या सुंदर बात कही प्रभु ने। यानी उस परमात्मा के अलावा और दुनिया में कुछ नहीं है मेरे भाई। पर बस ये बात समझने की है, सद्य मुक्ति और क्रम मुक्ति के बारे में सुंदर बताया। कैसे महाराज भक्त उस परमात्मा को एक तो महाराज सीधे ब्रह्मांड वेदन करते हुए परमात्मा को प्राप्त कर लेता है एक तो, और दूसरा बोले यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि अष्टांग योग के द्वारा उस परमात्मा को प्राप्त किया जाता है। ये सद्य मुक्ति और क्रम मुक्ति के बारे में बताया। अगले अध्याय में अलग अलग कामना से अलग अलग देवता की उपासना बताई। हे परीक्षित, ब्रह्मवर्चस कामस्तु यजेत ब्रह्मणस्पतिम इंद्रमिंद्रिय कामस्तु प्रजा काम प्रजापति। जिसको इंद्रियों की विशेष ताकत की कामना हो, इच्छा हो, उसे इंद्र की आराधना करनी चाहिए। जिसे संतान की लालसा हो उसे प्रजापति की आराधना करनी चाहिए, और जिसे तेज की कामना हो उसे बृहस्पति की आराधना करनी चाहिए। जिसके मन में लंबी आयु की कामना हो उसे अश्विनी कुमारों की आराधना करनी चाहिए। और जिसके मन में ये हो कि भैया हमें धन बहुत मिले, उसे माया देवी की आराधना करनी चाहिए। जिसे अन्न की कामना हो उसे अन्नपूर्णा की आराधना करनी चाहिए। और जिसे ये हो कि भैया पति और पत्नी का प्रेम बना रहे, उसे भगवान शिव और माता पार्वती की आराधना करनी चाहिए। जिसके मन में सुंदर पत्नी की कामना हो उसे उर्वशी की आराधना करनी चाहिए। और जिसके मन में कोई कामना नहीं हो और सब कामना हो उसे क्या करना चाहिए? देखो पहले तो अलग सद्य मुक्ति क्रम मुक्ति बताई, फिर अलग अलग महाराज उपासना का महाराज बताया।
अब सुखदेव जी महाराज ये दसवां श्लोक, भागवत के द्वितीय स्कंद का तृतीय अध्याय का दसवां श्लोक, इसमें कहा जिसके मन में कोई कामना नहीं है और सब कामना है उसे क्या करना चाहिए? अकाम सर्व कामो वा मोक्ष काम उदार धी तीव्रेण भक्ति योगेन यजेत पुरुषम परम। जिसके मन में कोई कामना नहीं है और सब कामना है उसे भगवान नारायण की आराधना करनी चाहिए। उसे भगवान नारायण की आराधना करनी चाहिए, परम पुरुष परमात्मा की आराधना करनी चाहिए। हे परीक्षित, जैसे पेड़ की जड़ में पानी डालने से सारे सारे उसकी डाली पत्तों को प्राप्त हो जाता है, इसी प्रकार इसी प्रकार नारायण की आराधना करने पर सारे देवता प्रसन्न हो जाते हैं। अकाम सर्व कामो वा मोक्ष काम उदार धी तीव्रेण भक्ति योगेन यजेत पुरुषम परम। आगे के श्लोक बहुत सुंदर, बीसवां और इक्कीसवां श्लोक, तृतीय अध्याय का द्वितीय स्कंद का। इन श्लोकों में बताया कि हे परीक्षित, जिसने अपने कानों से भगवान की कथा नहीं सुनी उसके कान कैसे हैं? कि बिले बतोरु क्रम विक्रमानये न सिन्वतः कर्ण पुटे नरस्य। न सिन्वते, जिसके कान दुनिया की मेरी तेरी तो बहुत सुनते हैं, चुगली चर्चा तो बहुत सुनते हैं, लेकिन भगवान की कथा अगर सुनने को मिले तो भी महाराज नहीं सुनते। बोले उसके कान कैसे हैं? बोले उसके कान तो सांप के रहने वाले बिल हैं, भुजंग के रहने वाले बिल हैं। और जीभ जीव्या सतीदा दुर्के वसूत न चोपगाय तुर्गाय गाथा। और जिसकी जीभ सिर्फ महाराज मेरी तेरी करती रहती है, उल्टी सीधी चीजें बोलती रहती है, कभी भगवान का नाम नहीं लेती, बोले उसकी जीभ तो महाराज मेंढक की जीभ है। मेंढक है ना, टर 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 करता रहता है, ऐसी मेंढक की जीभ है महाराज, जो भगवान का नाम नहीं लेता।
इन्हीं श्लोकों का अनुवाद गोस्वामी जी महाराज रामचरित मानस में करते हैं, सटीक चौपाइयों में उतार दिया। राम सिया राम सिया राम जय जय राम,
राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
जो न करहि रघुपति गुण गाना, जीव सुदादुर जीव समाना।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
जिन हरि कथा सुनी नहीं काना, श्रवण रंध्र अहि भवन समाना।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
नयनन संत दरस नहीं देखा, लोचन मोर पंख करि लेखा।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
सटीक रामचरितमानस में इन श्लोकों का अनुवाद गोस्वामी जी ने किया है। जिन हरि कथा सुनी नहीं काना, समझ में आ रहा होगा आपको चौपाई तो। श्रवण रंध्र अहि भवन समाना, जो न करे रघुपति गुण गाना, जीव सो दादुर जीव सम, दादुर मतलब मेंढक, जीव समाना। नैनन संत दरस नहीं देखा, लोचन मोरी पंख करी लेखा। जिनकी आंखें महाराज भगवान के दर्शन करके, संतों के दर्शन करके हर्षित नहीं होती, उनकी आंखें तो महाराज मोर पंख के समान है। संत कौन, साधु कौन, महात्मा कौन मालूम? जो भगवान की भक्ति बताए वो। बस ये अपने को निर्णय करना है कि भाई ये भगवान की भक्ति बताते कि नहीं बताते, बस इतना ध्यान रखना बस। हाँ, ऐसे संतों का दर्शन। एक बात और, हमें संत से प्रेम नहीं करना है, संत की बताई हुई बात से प्रेम करना है। हम उल्टा कर लेते हैं। हाँ, संत की बताई हुई बात तो हमें इधर सुनी इधर निकाल दी, वो पूजा, वो पाठ, वो भक्ति, वो तो होता ही नहीं है महाराज। जो हृदय परमात्मा की कथा सुनकर के प्रसन्न नहीं होता, कुलिश कठोर कठिन सो छाती, पत्थर है वो, जो परमात्मा की चर्चा सुनकर के हर्षित नहीं होती, प्रफुल्लित नहीं होती महाराज। एक व्यक्ति कथा में आता था, किसी संत की कथा में, तो महाराज संत जब भाव में डूबते थे तो सब भाव में डूब जाते थे, सब रोने लग जाते थे, सब भाव में डूब के कथा सुनते थे। एक आदमी ऐसा था महाराज जिसको भाव आता नहीं था, रोना आता नहीं था, वो क्या करता था, मिर्ची लेके आता था साथ में। देखा कि सब भाव में डूब रहे हैं, हम नहीं डूबेंगे तो अच्छा नहीं लगता। और जैसे ही सब महाराज वो करने लगते तो वो मिर्ची लगा करके आंखों में जोर जोर से रोना तो वैसे ही आता जब मिर्ची लगती। एक बार किसी ने महात्मा जी से शिकायत की, बोले बाबा जी ये आपका भगत पक्का है, इसको भाव तो आता नहीं, मिर्ची और लगा देता है आंखों में। महात्मा जी ने कहा बिल्कुल ठीक करता है, जो आंखें भाव में महाराज डूब करके और अश्रुपात न करे उन आंखों को तो मिर्ची डालना ही चाहिए, उन आंखों में तो सजा मिलनी चाहिए उनको तो। आहा, क्या सुंदर भाव महाराज। तो जो हृदय भगवान की कथा सुनकर के प्रसन्न नहीं हो, वो हृदय महाराज पत्थर कहलाता है। क्या सुंदर बात कही है सज्जनों। जब तक ये शरीर है, देखिए जान है, तब तक कहीं झुक लो, प्रणाम कर लो, कुछ सुन लो, मरने के बाद कुछ नहीं है महाराज। झुकना ही तो जिंदे की पहचान है, झुकना ही जिंदे की पहचान है, अकड़ना मुर्दे की पहचान है। मुर्दा होता तो वो उसके हाथ हम अकड़ जाते हैं, आप हाथ मोड़ोगे फिर ऐसे हो जाएगा, फिर मोड़ो फिर ऐसे हो जाएगा, मुड़ेगा नहीं मुर्दे का हाथ, मालूम है ना क्यों? यानी जो व्यक्ति झुकना जानता है ना वो जिंदा है, और जो झुकना नहीं जानता अकड़ में रहता है वो जिंदा नहीं हो तो मुर्दा है। लगता ही है वो जिंदा।
इसलिए हम जिंदे हैं या मुर्दे हैं या क्या हैं, मिलान कर लेना। जब हमारे अंदर कोई अकड़ आए किसी बात को लेकर के, सोच लेना भैया मुर्दे हो जाएंगे, इसलिए जिंदा रहना है, झुक जाना है। आज के बच्चे अपने माँ बाप के सामने नहीं झुकना चाहते, और जगह क्या झुकेंगे। क्यों? बोले जिंदे दिखाई देते हैं लेकिन जिंदे हैं नहीं, मुर्दे के समान है महाराज। इस मनुष्य की खोपड़ी की कीमत तभी तक है जब तक ये जिंदी है, मरने के बाद इसकी कोई कीमत नहीं है। शेर की खोपड़ी बिक सकती है, भालू की खोपड़ी बिक सकती है, उसकी हमसे अच्छे तो पशु हैं, मरने के बाद भी उनकी कीमत मिलती है। और मनुष्य की खोपड़ी, पैसे की बात तो छोड़ो, कोई फोकट में भी अपने घर में नहीं लेके जाएगा। कौन ले जाएगा भूत अपने घर में? हाँ, शेर की खोपड़ी टांगेगा, लोग बोलेंगे देखो हमारे दादाजी ने शिकार किया था शेर का, हमारे दादाजी ने भालू का शिकार किया। मनुष्य की खोपड़ी कोई टांगेगा क्या अपने घर में? भैया कौन भूत को ले जाएगा? हाँ, कोई नहीं ले जाएगा। इसलिए भैया जब तक जिंदे हो तब तक जितना सुन लो, कोई अच्छा काम कर लो, कहीं मंदिर में, कहीं ठाकुर जी के चरणों में, कहीं संतों के चरणों में जितना झुकना है झुक लो। नहीं भैया ये तो खोपड़ी है, इसका नाम है खोपड़ी। सब कुछ खो दिया इसलिए पड़ी है, इसलिए इसका नाम है खोपड़ी। ये खोपड़ी तो बड़ी विचित्र होती है महाराज। बहुत सुंदर। परीक्षित ने सृष्टि के विषय के बारे में प्रश्न किया, ये संसार कैसे बना? तो सुखदेव जी महाराज कहते हैं परीक्षित सबसे पहले नारायण नारायण के हुए ब्रह्मा, ब्रह्मा जी महाराज को सृष्टि का आदेश दिया भगवान ने कि आप सृष्टि करो। ब्रह्मा जी महाराज ने कहा मैं सृष्टि तो करूंगा, लेकिन कहीं मुझे अभिमान हो गया तो कि मैं करने वाला हूं। फिर तो भगवान नारायण ने ब्रह्मा जी को चार श्लोक दिए और इन्हीं चार श्लोकों को हम चतुश्लोकी भागवत कहते हैं। भागवत के द्वितीय स्कंद के नौवें अध्याय का बत्तीसवां, तैतीसवां, चौंतीसवां और पैंतीसवां, ये चार श्लोक चतुश्लोकी भागवत। आइए एक दो श्लोक गुनगुना लेते हैं, भाव सुन लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। क्या भाव है इन श्लोकों का? भगवान कहते हैं ब्रह्मा जी इन चार श्लोकों को याद रखना। पहला श्लोक, अहमेवासमेवाग्रे नान्यद यद सत सत परम पश्चादहम यदेतच्च योऽवशिष्येत सोऽस्म्यहम्।
हे ब्रह्मा, अहमेवास्मेवाग्रे ना अन्यत यद सद सत परम। ब्रह्मा, इस संसार में जब कुछ नहीं था तो मैं था, जब कुछ है तो मैं हूं, और जब कुछ नहीं रहेगा तो मैं रहूंगा। न अन्यत, मेरे अलावा और कुछ नहीं है, सब कुछ मैं हूं। पहले भी मैं था, अब भी मैं हूं, आगे भी मैं रहूंगा। मेरे अलावा दुनिया में और कोई सत्ता है ही नहीं। ब्रह्मा ब्रह्मा जी बोले, महाराज जब आपके अलावा और कुछ है नहीं तो जो ये दिखाई दे रहा है ये क्या है? तो अगले श्लोक में भगवान कहे, ब्रह्मा ऋतर्थम ऋतर ऋतर्थम यत प्रतीयेत न प्रतीयेत चात्मनि तद्विद्यात्मनो माया यथा भासो यथा तमः। हे ब्रह्मा, यही तो मेरी माया है। माया मतलब मामा ने जो या माने नहीं, जो नहीं है फिर भी दिखाई दे उसका नाम माया। वितर्थम यत प्रतीयेत न प्रतीयेत चात्मनि, जो नहीं होने के बाद भी दिखाई दे रहा है वही तो मेरी माया है। अरे भैया, दुनिया में कोई सुख रूपी पदार्थ है ही नहीं और लोग सुख के लिए भाग रहे हैं। सुख सुख सुख, हाँ है क्या? मिला क्या किसी को? हाँ, एक दूसरे से चाहते हैं ये हमें सुख देगा, ये हमें सुख देगा। अरे बावले भूत, पहले ये तो देख जिससे तू चाह रहा है उसके पास तो है क्या? हाँ? हम जब खुद ही कंगाल बैठे हैं सुख से तो दूसरे को क्या दे देंगे? हाँ भैया, सुख का सिंधु तो वो परमात्मा है, भगवान है। आनंद के सिंधु तो परमात्मा है। अगर कोई किसी को सुख दे सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ परमात्मा है, बाकी कोई किसी को सुख नहीं दे सकते। ये संसार तो खुद दुखी है महाराज, ये किसी को दुख सुखी सुख क्या देगा? हे ब्रह्मा, ये दुनिया में जो कुछ दिखाई देता है, स्त्री पुरुष पशु पक्षी, यथा महांति भूतानि भूते सुच्चावचे स्वनु प्रविष्ट्यान्ये प्रविष्टानि तथा तेषु न तेष्वहम्। मैं जब तक इनमें प्रवेश न करूं कोई चलेगा? गाय के भैंस के बकरी के मनुष्य के मच्छर, जब भगवान उसमें आत्मा रूप में प्रवेश करते हैं तभी तो चलता है वो।
मैं इनमें प्रवेश करने के बाद भी प्रवेश नहीं करता, होने के बाद भी नहीं होता, और मेरे होए बिना भी इनकी महाराज सत्ता नहीं है। इसलिए ब्रह्मा कभी अपने को कर्ता मत समझना। इन चार श्लोकों को याद रखना, कभी घमंड नहीं होगा, अभिमान नहीं होगा। ये चतुर्श्लोकी भागवत महाराज प्रदान की। ये जो भागवत हम सुन रहे हैं ना, ये ऐसी धरती पर आई। सबसे पहले नारायण के मुख से निकली ये भागवत, ब्रह्मा जी को उपदेश दिया। इन चार श्लोकों में भागवत का सार। ब्रह्मा जी महाराज ने उपदेश किया नारद जी को ये भागवत, नारद जी महाराज ने उपदेश दिया व्यास जी को, और व्यास जी महाराज ने उपदेश किया सुखदेव जी को, और सुखदेव जी महाराज ने सुनाई राजा परीक्षित को। ऐसे ये भागवत धरती के ऊपर हम लोगों को सुलभ हुई। बोलो भागवत भगवान की भागवत के दस लक्षणों के साथ ही द्वितीय स्कंद को विराम करते हुए तृतीय स्कंद में प्रवेश, सृष्टि का आगे विस्तार।
जय।
तृतीय स्कंद के प्रारंभ में उद्धव और विदुर जी की भेंट का सुंदर प्रसंग। विदुर जी महाराज ने उद्धव जी से एक प्रश्न किया, महाराज हमारे एक बात समझ में नहीं आई, क्या? सुखाय कर्माणि करोति लोके न वै न तै सुखं वान्यदुपारवं वा विन्देत भूयस्तत एव दुःखं यदत्र युक्तं भगवान वदेन्न। सुखाय कर्माणि करोति लोको, हर आदमी सुख के लिए काम करता है, हर आदमी सुख के लिए। न ते सुखम वान्य दुपारवं वा, लेकिन सुख मिलता नहीं है। भागवत के तृतीय स्कंद के पांचवें अध्याय का दूसरा श्लोक, जिसमें हमें सुख क्यों नहीं मिलता वो बात बताई। हर आदमी सुख, अच्छा सुख क्यों चाहता है ये, और हर आदमी सुख ही चाहता है, दुख कोई नहीं चाहता। इसका भी कारण है, क्यों नहीं चाहता दुख? बोले भैया ये सुख का अंश है तो सुख ही तो चाहेगा। जो चीज जहां से आती है वहीं पे वापस लौट जाती है और उसी चीज की आशा करती है। तो हम लोग उस आनंद सिंधु, उस सुख की राशि परमात्मा के बिंदु हैं, ईश्वर के अंश हैं, तो सुख के अंश तो सुख ही चाहेंगे, फिर दुख क्यों मिलता है? बोले भैया जहां से सुख चाहना चाहिए वहां से नहीं चाहते, इसलिए दुख मिलता है। देखो चीनी भी सफेद, नमक भी सफेद। अब कोई महाराज नमक की दुकान में जाकर के कहे लाओ हमें दो ये चीनी है, वो कहे भैया ये नमक है। नहीं नहीं नमक कैसे, बिल्कुल चीनी जैसा लग रहा है, क्या बात कर रहे हो आप?
अब भैया वो नमक की दुकान में चाहे नमक आपको प्यार से दे, चाहे झगड़ करके दे, लेकिन नमक कैसा लगेगा? खारा ही लगेगा ना। और चीनी की दुकान से चाहे तुम चुरा करके ले आओ, झगड़ा करके ले आओ, तो भी चीनी मीठी लगेगी। और नमक की दुकान चाहे तुम कितने सम्मान के साथ, प्यार के साथ लेकर के आओ, लेकिन वो नमक तो खारा ही लगेगा। तो ये दुनिया तो है नमक की दुकान। इसमें जितने भी हमें ये प्यार करने वाले दिखाई देते हैं ना, पति पत्नी, भाई बंधु, कुटुंब कबीला, बेटा नाती पोते, अड़ोसी पड़ोसी, जितने दिखाई देते हैं,